इजराइल और iran के बीच में जो कुछ भी चल रहा है, आखिरकार जॉर्डन के किंग के ऊपर गुस्सा क्यों फूट रहा है कई सारे देशों का? और सबसे बड़ी बात यह है कि Pakistan का गुस्सा Jordan के राजा पर क्यों उतर रहा है, जानेंगे क्या है मामला। तो वहीं दूसरी तरफ चाइना के लिए भारत ने Ladakh में की है सबसे बड़ी तैयारी। क्यों उतारने जा रहा है चौदह हजार से पंद्रह हजार सैनिकों को। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को मिलेगा बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं, मैप में देख रहे हैं Jordan. इजराइल और iran की लड़ाई में ये मुस्लिम देश Jordan इस वक्त निशाने पे आ गया है कई मुस्लिम देशों के, और जिसमें से एक Pakistan भी है। Jordan की सेना ने अपने एफ सिक्सटीन फाइटर जेट की मदद से iran के कई विस्फोटक ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया। ये सभी ड्रोन इजराइल को निशाना बनाने के लिए दागे गए थे, लेकिन ज़्यादातर को रास्ते में ही इजराइल, अमेरिका, Jordan और ब्रिटेन ने मार गिराया। इसे इजराइल की धरती तक पहुंचने ही नहीं दिया गया। मुस्लिम देश होते हुए भी Jordan के किंग के इजराइल के खुलकर मदद करने पर Pakistan के लोग बौखला गए हैं। Pakistan के पूर्व सांसद और जमाते इस्लामी के नेता मुश्ताक अहमद ने Jordan के किंग की तस्वीर शेयर कर उन्हें गद्दार करार दिया है। वैसे आपको बता दें, ये वही Jordan है जिसने हाल ही में Pakistan को एफ सिक्सटीन फाइटर जेट दिया है और उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में भी लड़ाकू विमान दिया था। पाकिस्तानी नेता मुश्ताक अहमद Jordan के सारे एहसान भूल गए हैं। उन्होंने किंग को गद्दार करार दे डाला। दरअसल Pakistan का राजनीतिक दल जमाते इस्लामी पिछले एक दशक से ज्यादा समय से iran के साथ बहुत करीबी संबंध रखता है। इन दोनों के बीच रिश्ता मुख्यतः अमेरिका विरोध पर और यहूदी विरोध पर आधारित है। उनके इस बयान की अब Pakistan में ही आलोचना शुरू हो गई है। पाकिस्तानी नेता राजा मोहम्मद फारूक ने कहा कि ये Jordan ही है जिसने उन्नीस सौ इकहत्तर के युद्ध में Pakistan को दो स्टार फाइटर जेट दिए थे। उन्होंने कहा कि हाल ही में Pakistan को Jordan से इस्तेमाल किए हुए बारह एफ सिक्सटीन फाइटर जेट भी मिले हैं। फारूक ने कहा कि एक पूर्व सांसद को इस तरह की भाषा नहीं बोलनी चाहिए। आपको बता दें, रविवार को Jordan के किंग अब्दुल्ला टू गायब हो गए, उन्हें देखा नहीं गया। Jordan की वायुसेना ने ईरानी हमलों के दौरान कमान संभाली और कई ड्रोन और मिसाइलों को मार गिराया। इजरायली मीडिया के मुताबिक किंग भले ही दिखाई नहीं दे रहे थे, लेकिन पर्दे के पीछे से वो पूरी तरीके से एक्टिव थे और ईरानी हमले से हैरान थे। दरअसल ईरानी ड्रोन मिसाइलें अल अक्सा मस्जिद के ऊपर से उड़ान भर रहे थे, जिसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी जॉर्डन के शाही परिवार की है। किंग अब्दुल्ला ही यरूशलेम वक्फ, वक्फ को चुनते हैं, जो पवित्र अल अक्सा मस्जिद की देखरेख करते हैं। उन्होंने इजराइल और फलस्तीन प्राधिकरण के लिए खास नियम बना रखे हैं। इजरायली मीडिया के मुताबिक ईरानी ड्रोन के हमले के पहले ही किंग अब्दुल्ला ने साफ कर दिया था कि वो अपने हवाई क्षेत्र का इस्तेमाल ईरान को नहीं करने देंगे। ईरान अभी इराक, सीरिया और लेबनान के हवाई इलाके को अपने हिसाब से ऑपरेट करता है। इस हमले के दौरान जॉर्डन की वायुसेना अलर्ट मोड में आ गई थी। जॉर्डन के विमानों ने यरूशलेम के आसपास कई ड्रोन को मार गिराया और यही वजह है कि यहाँ कई सारे संगठन भी बौखलाए हुए हैं। वैसे आपको बता दें, गाजा में जो कुछ भी चल रहा है, जॉर्डन ने भी गाजा की आलोचना की है, लेकिन यहाँ अपने नियमों की तरह जॉर्डन चल रहा है। अल अक्सा मस्जिद की सुरक्षा के लिए उसने इस तरीके से किया है। इजराइल की मदद के लिए अपनी वायुसेना उतार देने पर ईरान और उसके प्रॉक्सी संगठन आग बबूला हो गए। रविवार को ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड ने कहा कि ईरान की सेना यहूदी शासन के खिलाफ हमले के दौरान जॉर्डन की गतिविधियों की निगरानी कर रही है। अगर जॉर्डन ने इसमें हस्तक्षेप किया होगा तो वो अगला निशाना होगा। इराक में ईरान समर्थित समूह कताइब हिजबुल्लाह ने जॉर्डन के किंग के खिलाफ जहर उगला। कताइब ने एक बयान में कहा कि इजराइल को निशाना बनाने वाली मिसाइलों के खिलाफ मुकाबले में मदद करने के लिए जॉर्डन के शासकों को इतिहास के अंत तक शर्मिंदगी महसूस होगी। खैर, अब जहां यहाँ एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत और चाइना के बीच में क्या कुछ चल रहा है। एक बात तो तय है कि आजकल चाइना के बोल बड़े मीठे मीठे निकल रहे हैं। कैसे मीठे मीठे निकल रहे हैं, इसका अंदाज़ा आप ऐसे लगाइए। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख सकते हैं। जब मैंने इस ट्वीट को देखा तो मैं भी हैरान हो गई कि ये ग्लोबल टाइम्स क्या ट्वीट करने लगा। इन्होंने ये ट्वीट किया कि पटना में हो रहा है छठ पूजा और यहाँ गंगा रिवर में ये पूजा हो रहा है। तेरह अप्रैल के इस पूजा की तस्वीरें और इन सारी चीज़ों को शेयर किया गया। बिहार में चैती छठ हुआ और अब धीरे धीरे जो कि वैदिक काल से चला आ रहा पर्व है वो भारत के अन्य राज्यों में भी होना शुरू हो गया है। इस पर्व को लेकर कई तरह की चीज़ें निकलकर सामने आई। लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया, अगर चाइना को किसी से खतरा है तो वो खतरा है बिहार से। तो वहीं कई सारे ये भी कहने लगे कि आखिरकार क्या हुआ है, आजकल ग्लोबल टाइम्स अच्छी अच्छी बातें लिख रहा है, ये क्या चक्कर है, आखिर क्यों बदल रहा है ग्लोबल टाइम्स। किसी ने कह दिया कि ऐसा नहीं करना कि हमारे ऊपर नज़र न लगा देना। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर कही गई। ये हालांकि थोड़ा चौंकाने वाला है। ग्लोबल टाइम्स वो भी पटना बिहार के छठ को याद कर रहा है, कमाल की बात है। लेकिन बिहार और बिहारी शब्द चाइना के पूरे मीटिंग में खूब एक समय डिस्कस किया गया होगा और आज भी डिस्कस किया जाता होगा, क्योंकि वो संतोष बाबू ही थे जिन्होंने गलवान में जलवे दिखलाए थे। तो बिहार का नाम या बिहारियों का नाम जल्दी भूल नहीं सकता है चाइना, ये तो तय है। अब जिस तरीके के हालात बदल रहे हैं, उन बदलते हुए हालात को देखते हुए भारत ने एक बहुत बड़ा फैसला लिया है। भारत इस वक्त तीन तरह की रणनीति से चल रहा है। पहली रणनीति क्या है? चाइना के दुश्मनों को हथियार दो, उन्हें मजबूत करो। ठीक वैसे ही जैसे चाइना भारत के खिलाफ चलता है, वैसे भारत मुफ्त में किसी को नहीं दे रहा है। फिलीपींस के साथ समझौता हुआ था ब्रह्मोस मिसाइलों का, और अब कहा जा रहा है, अब समझौता हो रहा है भारत के लड़ाकू हेलीकॉप्टर्स का। इसके अलावे कई सारे हथियार फिलीपींस को दे रहा है, वियतनाम से बात कर रहा है, इंडोनेशिया से बात कर रहा है। एक रणनीति तो ये है। दूसरी रणनीति ये है कि अर्थव्यवस्था पर चोट दो, और ये चोट देने के लिए भारत उन जगहों पर जहां चाइना हथियार बेचा करता था, जैसे अफ्रीका एक बहुत बड़ा रीजन था, वहां पर भारत ने अपने हथियारों को बेचना शुरू कर दिया है। नाइजीरिया को सबसे पहले पकड़ा है, क्योंकि ये जो अफ्रीका का रीजन है, इस अफ्रीका के रीजन में एक चीज़ बड़ी कॉमन होती है। क्या होती है कि नाइजीरिया अगर किसी चीज़ को खरीदता है तो समझ लीजिए कि बाकी अफ्रीका के देश उस चीज़ को खरीदने के लिए पीछे लग जाएंगे। तो इस वजह से भी भारत इस सेक्टर में भी आगे बढ़ रहा है। जहां तक बात अमेरिका की है, तो एक बात तो तय है कि अमेरिका के भरोसे रह के आप अपनी रक्षा नीति तय नहीं कर सकते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल देख लीजिए, पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं जॉन जे, इन्होंने कहा कि चाइना का अगर डर न होता ना तो भारत और अमेरिका कभी अच्छे दोस्त नहीं होते। इसलिए किसी और के भरोसे नहीं, भारत अपनी लड़ाई खुद से लड़ना चाहता है। और इसी क्रम में भारत ने ईस्टर्न Ladakh में नई आर्मी डिवीजन भेजने का फैसला लिया है और कहा जा रहा है कि इसी साल चौदह से पंद्रह हजार सैनिकों का एक ग्रुप, जो कि पहले से ही हमारे सेना से ही निकाले जाएंगे, एक नई डिवीजन के रूप में यहाँ तैनात किए जाएंगे Ladakh सेक्टर में। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।